प्रिश्यो भवान चैतान विभूतियम समर्पयाद यश्य यश्य मंवा सब्सक्राइब थे? पापा अपने अभी जो मंत्र सिखाया, वो एक्चुली इसकी पूजा के लिए था। दो बातें, पहली बात, इस सेशन में मैं तुम्हारा पापा नहीं हूँ, सिर्फ प्रोफेसर कामत हूँ, और दूसरी बात, ये काले जादू की क्रिया है, काला जादू लोग अपनी अलग-अलग तरह की इच्छाओं की प्राप्ति के लिए करते हैं, लेकिन इसमें पूजा सिर्फ शैतान की होती है, तो प्रोफेसर कामत, क्या आप सच में विश्वास करते हैं कि काले जादू की विधियां काम करती हैं, आई मीन, क्या सच में शैतान लोग को वरदान देते हैं? प्रकाश, प्राचीन साहित्य में ऐसे कई व्यक्तियों का उलेख है, जिन्होंने शैतान की पूजा करके अपनी अलग-अलग इच्छाओं को पूरा करने का वरदान प्राप्त किया है, कई लोगों का दावा है, कि वो लोग अमर हो चुके हैं, अमर, और समाज की भीड में च्छिप के रह रहे हैं, अब तुम इसे कहानी समझो या सच, it all depends on you, और हाँ, ऐसे विधारन है, कि भगवान से पहले, शैतान अपने भक्तों की सुनता है, अब तुम भगवान पे विश्वास करो, या शैतान पे, ये अपनी अपनी श्रद्धा की बात है, हुbl मेचए power विश्वान पेव में, तुम बाले हैं, rehab, निक रहे हैं, जए बाले हैं, कि वाले हैं, शैता है, याले हैं, तुम अब अथा, भाले हैं, कि वाले हैं, कि निडान फ्नकार क Consult कि एक आप अप कर आप इस्ट्रीजी कर से है है ममा मैं मैं अब अब जश्दांस क्लासे से निकले नंगी नहीं मैं गड़ी आरू अरे मेरी एक मीटिंग है वो औरेवली या इस फेक्टरी है ना हा वहाँ पर एक डिरेक्टर है, वो अपनी मुवी का सॉंग कोरिग्राफ करवाना चाहता, मुझे क्या पदा वो लोकेशन पर क्यूं मुला है, होगा मुवी का लोकेशन ठीक है ममा मैं अपको गॉल करते हूँ, मीटिंग खतम करके गॉल करते हूँ, चलो बाइ शुल करते हूँ, आपको बाइ मिस्टर अम्मर्ण कोई है यहांपी? मिस्टर अम्मर्ण मिस्टर अम्मर्ण मैंने तुझे फोन किया था और मैं अमर नहीं हूँ पर बहुत चल्द हो चाहूँ मैं तेरी बली अपने शैतान को चाहने जा रहा आपने को यहां क्यों पकड़के लाए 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 अपको तो पटा है ना अपने सारा दंदा बंद कर दिये लाए अब चार मैंने साप उन तो गौँ में था और जैसी मुमई में पैर रहका आपको लोगों न उठा लिया ए जबान बंद कर अपनी साप बलतियों के साप अगर किसी ने मूँ खोला ना तो मुमें टंडा डाल दूँगा लेकिन साप साप बातों सुनो साप बातों सुनो साप साप क्या ले देवे किले यार तुराने केस की फायद से वो वरून कुछ दिन चुटी पर किया है मुझे आना पड़ा अब अंदर लोगों को अरेस्ट कर रहा है आगेडी वही सीरियल किलिंग का केस है बैठो तू समझ में जारा आप शहर में कून पे कून वे जा रहे है अब शहर में जितने लोगों पे शक था मुझे मैंने सब को अंदर कर दिया उमीद है कि अब कोई बुरी ख़बर नहीं आएगी तवे तुझे लगता है कि जिन्हें तुने अरेस्ट किया है उनमें से कोई हत्यारा है तुझे नहीं लगता क्योंकि अब तक पांच हत्या है हो चुकी है अलग-अलग घटनास्तल पर और किसी भी घटनास्तल से एक छोटा से प्रमाण भी नहीं मिता जिसका ये अर्थ होता है कि बहुत शातिर है अत्यारा अत्या करने के बाद हर एक सुराग बड़ी सुन्दर्ता से मिटा देता है तु समझ रहनो है क्या क्या अलो क्या पेटा खून आइस फेक्टर में एक ओलाश मिली और उसी नहीं मारा है मैं चलू तरे साथ हो सकता है कोई मदद मिल जाए चलो केडिये तो फेमेस कोरियोग्राफर सतना है तवेस में कोई संदें नहीं है कि हत्या भी उसीरियल गिलोते की है हाँ यह तो क्राइम सिंदे के साब जाहिर होता है किलर अपना शिकार करने के बाद मरने वाली वेक्ति की निशानिया उसकी बोड़ी के आसपास छोड़ देता है यह देखो ना सना के कॉस्ट्यूम, उसकी फिल्म के पॉस्टर, यह सीडी और गौल करने वाली बात यह है कि उसने सना की बोड़ी पे छे बार बार किया है छे बार? हाँ केडी, जिस नंबर का खुण, किलर उसनी बार विक्तिम पे हमला करता है जब पहला खुण हुआ, उसने एक बार हमला किया और दूसरे खुण के टाइम, उसने दो बार हमला किया और यह छटा खुण है, इसलिए उसने सना की बोड़ी पे छे बार हमला किया तो एक बार उखिला मेरे हाथ लग जाए है मसका वहाल करूँगा ना चांद हो जात अवे निक्रोथ के नियंदरन रखो ये तो टाय है कि या त्यारा जोगी है बहुत चतुर है जितनी हत्यां उसने की है इसको जोटे वाली कोई कड़ी तो नाश्या है और चपिया है कड़ी हमें मिल गई टॉर्च किसका है ये बड़ी अचीब बात है हर बार किलर क्राइम सीन को पूरी तरह साफ करके जाता है वहां पे कोई निशान नहीं चोड़ता है लेकिन इस बार उसने इस टॉर्च पे अपना नाम लिखा है बोला साहाब ये हमारा टॉर्च है बोला तेरा नाम है हाँ साहाब हम यहां के वाच्मेन हैं और हम ही तो आपको फोन किये थे वो किलर इस लड़की को मार के चला गया है हमने तो उस किलर को देखा भी और उसको पकड़ने का प्रयाज भी किया ये देखे न ये यहां पे वो मार के भाग गया हमको साहाब रात में हम अपने रूटिन गश्ट पर निकले हुए थे जैसे ही हमको फैक्टरी के बाहर वो कार दिखी ये गाड़ी कहां से आ गई घंटे भर पहले तो नहीं थी हम जैसे ही उसको पीछे से पकड़ने की कोशिश किये उसने हड़ बड़ा के हमारा टॉच हमी को मार दिया वो तो अच्छा हुआ कि उसका वो कौपी का पन्ना हमने फाड़ लिया किताब का पन्ना कहा है किताब का पन्ना ये लीजे सर आप देख लीजे बिल्कुल खाली है कुछ नहीं लिखा इसमें पंचल है किसी का पास पंचल ले ये तो से लाइबरी का मोहन है विडी एक सब बूतों मिल गया अब नी छोड़ूँ मामसे कामत अकेडमी योर ओनर क्राइम सिंचे मुझे और केड़ी को एक पड़्चा मिला जिस पर कामत अकेडमी का नाम इंबोस हुआ हुआ है ये पेज किसी किताब का था और ये किताब प्रॉफेस कामत की लाइबरेरी से था आगे की जान्च के लिए मैं उनके घर गया है क्या है सब आप सब ऐसे कैसी इस्पेक्टर आप यह हैं प्रॉफेसर संजे कामत जे एक बात आदा है आपकी एक कामत अकेडमी का है यही है मेरा घर ही मेरी अकेडमी यहां मैं बढ़िंग हिस्टोरियन्स को एंशेंट सिविलाजेशन पर लेक्शर्स देता है पुरे गर को चान मारो पुरे गर को चान मारो तब यहां कुछ भी नहीं मिला साब यहां भी कुछ नहीं मिला तो काला जादू का सामान नकली यह मैं अपने स्टूडेंट स्कूल एक्शर्स के दुरान सिखाने के लिए यूज़ करता हूँ यह तो फॉरेंसिक जांच के बाद ही पता चलेगा कि सिखाने एक काम आता है या फिर बली तड़ाने के ऐसे आपके घर में और कॉन-कॉन है मेरी पत्नी है सुधाथ दो बच्चे है सनी और गीता स्टूडेंट्स आप देख रहे हैं आते जाते रहते हैं हाँ एक ट्राइवर है केशव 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 पाये गए है मैंने कुछ नहीं किया साब मैं बेकसुर हूँ मैं मा की कसम खाता हूं साब मैंने कुछ नहीं किया लेकिन मैं यह सावित कर दूँगा कि तुम ही खुनी हो और तुम्हें फांसी की सजा मिलेगी केशव पर नहीं बता दूँ कि यह ब्लैक मैजिक सीखे का अधिव प्रॉफेसर संजीक आमद जो है वो ब्लैक मैजिक के स्पेशन देते हैं सिखाते हैं ब्लैक मैजिक और जब वो क्लास लेते थे तब केशव जी बड़ी दिल्चस्वी से यह क्लास सारे सुनते थे लेक्चर सुनते थे और तब इनके सर पर यह भूठ सवार हो अनके दिमाग में बात आई कि क्यों नहीं मैं भी वो सारी शक्तिया हासिल करूँ जो एक इंसान ब्लैक मैजिक करने के बाद हासिल करता है क्यों ना मैं भी एक सुपर हुमन बन जाओ इसलिए उन्होंने एजाए से थे खून किये जोर हॉनर मैं जर्फास करूँगा आपसे के केशव जी को एक बार नहीं थे बार फांसी पे चड़ाया जाए चाकि हम यह मिसाल कायम कर सके के इंडियन कोर्ट ओफ लो अंधविश्वास और ब्लैक मैजिक जैसी धक्यान उसी बातों पे बिलीव नहीं करता है इंको तो फॉर्स ताइम यह रॉनर इन मैं लाइफ टाइम में कॉंटेंटली काऊंगा कि मेरे जो सीनियर है पाटक साब वह भी मेरी बात से सहमत होंगे नहीं पाटक साब बिलकुल बिलकुल ठीक कहा अपने यह रॉनर मैं जैस्वाल साब की बात से सहमत कि हमारे कानून में अंधविश्वास और काला जादू का कोई स्थान नहीं होना चाहिए और हमें इसे डंदिट करके एक मिसाल कायम करना चाहिए कि तुम्हें इस बात से सहमत नहीं हूँ यह रॉनर कि केशव नहीं यह छे खून किये नहीं लेकिन मैंने जो सबूत एकटा किये है उसके आपने जो सबूत पेश किये हैं वो कई प्रश्ण भी खड़े करते हैं यह रॉनर यह पूरी तरह से संभव है कि हत्यारा कोई और है और उसने केशव को फसाने का प्रयास किया है केशव की जब मेडिकल जांच कराए के तो पता चला कि इनके शरीर में मदीरा नहीं यह रॉनर, ML4 नामक एक ड्रग था यह रक्त की ML4 का टेवन यह रॉनर सौलतमन व्यक्ति ही कर सकता है कि इसके एक ग्राम दस हजार रुपए से भी ज्यादा का आता है जो केशव के बस की बात में तोसने वाली बात यह रॉनर की केशव शहर के छेव विक्षियों की हत्या क्यूं करेगा अपने जीवन में यह कभी उन छेव विक्षियों से मिला अता है सीधा सादा साधरंट सा ट्राइवर है और उनकी हत्या करने का कोई कारण नहीं है इंके पालात वितियाबाद ये, जब पुलीस ने केशव के खूली की चानवीन, उन्हें वो पुस्तक नहीं मिला आया था, जिस पुस्तक के पढ़ने से इस केस का आरंब हुआ, संभवत उस हत्यारे को उस पुस्तक की अभी आवशक्ता है, इसलिए उसने अपने पास रखी है वो केशव केशव निर्दोश है, तू तो जानता है, जब तक कोई व्यक्ति-दोशी प्रमानित नहीं हो जाता, मैं उसे निर्दोशी समझता हूँ, मैं जो भी हूँ, असल हत्यारा जो भी है उसे खूज निगालने के लिए हमें ये जानमन सरूरी है, कि उसने इंच हे लोगो को ही क्यों चुन आ, मली चड़ाने के लिए, रैंडमली चुन लिया होगा, जो जैसे मिला उसको मार दिया, नहीं दवी, अगर ऐसा होता तो अत्यारा वो उस वाच्मेन पुला को भी मार देता, जिसके साथ उसकी हाता पाई होई, लेकर उसने ऐसा किया नहीं, उसे जीवि चुड़ दिया, सोचने वाली बात है तबे, छे व्यक्ति सबसे पहले करन की अतिया, जो एक कथक नर्थक था, दूसरा रोशन जो एक विश्वो प्रख्यात अथलीट, इसरे मिस्टर पटेल जो हेरे के व्यापारी है, जो थे कनल साथ, माचवी दिशा, चंतरा श्यस्थर में कुष्टी में बदग चीता था ना उसने, और चटी सना योधी एक नर्थकी थी, अब अलग-अलग, या आईउ अलग, वेवसाय अलग, व्यक्तित्व अलग, पर केडी, इन सब में क्या कॉमन होगा इसा, कोई न कोई तु समानता होगी, इनकी, इनकी हत्या क्या क्या क कोई निर्धारिक समय पर की गई थी, दिन के या रात के, ने, नहीं केडी, सब की हत्याओं की टाइमिंग अलग-अलग, या दो, स्वाइद में सब कुछ है, यह कैसे हो सकता है, बड़ी महनत की इसना, क्या देख रहो केडी, तो समझ में आ रहा है, समझ में तो नहीं आ र नहीं गई है, ब्यवसाय सब का अलग-अलग है, उनके व्यक्तित्वा में कहीं न कहीं समानता है, और हत्या का समय देगा, यह देख, करन की हत्या सबिरे 6 बजे, करन बहुती बिनम्र व्यक्ति था, अर्तक था, भाव भाव में थोड़ा सा अस्त्रीव आची, और यह देख दूसरी हत्या रोशन की, सवेरे नौप, रोशन का फ्यूचर वभष्य मतलब, वो जोल होने वाला था, और यह है, पीसरे मिस्टर पटेल, जो एक सफल स्ताफित विया पा रही थे, उनके हत्या का समय बारा बजे, और फिर कुर्णल पांडे है, जो अपने जीवन के अंति जो थोड़ी-थोड़ी मरदानी भी उसकी हत्या शाम को छे बजे, और फिर अंति में सना, सना भी एक विनम्न पिकती थी, उसकी हत्या रात नौ बजे, समझ रहे कुछ थे, पर कुछ समझ में नहीं आ रहा है, मैं समझाता हूँ, एक हत्यारे ने, हत्यारे ने पहर के समय को 24 घंटों के साब से ने, पहर के साब से आखा जाता है, आज भी तब आफ्टरनून को दोपहर ही कहते हैं, तो दिन के अलग-अलग पहर में यह जाए की गई है हाँ, समझ या केड़ी, सक्सेस्फुल बिजनस्मेंट पटेल, का खून तीसरा हुआ, दोपहर के बारा बज़, क्यूंकि दोपहर का सूरज सबसे तेज होता, और चौता खून, पेटाइड करनल का, क्यूंकि उनका जीवन भी सूरज की तरह ढ़ल रात, केड़ी, उनने सा सारी मिस्ट्री सुल्जा दिये, तो अब किस बात की टेंशन, क्यूंकि तबेब, पहर छे नहीं, आठ होते, छे ही लोगों की हत्या हुई है, जिसका ये अर्थ होता है कि मत्यारा दोवर हत्या करने मला है, क्योंको रोकने के लिए पो, पो पुस्तक ढूननी पड़े कि, ज कामत साब वो पुस्तक का पन्ना जो सीरियल किलर ने सना के अत्या के घटना स्थल पर छोड़ा, वो संभावता आप ही किसी पुस्तक का है, ऐसा दवे साब का मानना है, क्या हम देख सकते हैं वो पुस्तक? वो एक्शुली, वो किताब मेरी लाइबरेरी से गायब है, चुरा ली किसी ने, अच्छा पुस्तक, चुरा ली, यह आप ही की पुस्तक है, आपको उसका शीर्शक तो याद होगा कहीं, यह तो याद होगा कि वो समय से संबंदित है या नहीं, आपको कैसे पता चगा, उस किताब है, काल की धाल, किताब है, काल की धाल, आप जानते हैं उस किताब की बार, आफ कोर्स, या, क्या आप अपने स्टुदेंस को उसी किताब में से, मतलब सिखा रहे थे, कोई लेक्चर वगएर ऐसा कुछ हुआ, जी, हाँ, कितने सब्सक्राइब, यही कोई महीना पहले, जब आप यह किताब में से सिखा रहे थे, अपने स्टुदेंस को, तब क्या केशव जी, आपके ड्राइवर जो है, वहाँ मौझूद टेक, जी, मौझूद था, केशव बहुत इंटरस्ट भी ले रहा था अपकी बार, बलकि उसने इस विधी के बारे में एक दो साब है, जो कामत साब ऐपने स्टूडिंस को पढ़ा रहे थे, उन सब को पथा था, जो की इतिहास के बारे में वो लोग पढ़ रहे हं है, जानकारी हासिल कर रहे हैं, लेकिन केशिव gusto है, वह उनके फ्यूतिर के बारे में जानकारी हासिल कर रहे 않ैं तहीम प्रापत है, मत बात से सहमत होंगे अदूद बात है जैसवाल साथ अदूद बात है कि इस बार भी मैं आप से सहमत हूँ और असहमत भी योर अनर अब तक इस केस में इतना तो सिद्ध हो चुका है कि ये हत्याएं काली जादू की विधी को पूरा करने के लिए की गई थी बली चड़ाने के ये भी सिद्ध हो चुका है कि हत्यारा उस पुस्तक में जो लिखी हुई विध्याँ है उस पर विश्वास कता है इन्तू तुर्भाग्यवश जैसवाल साथ ये नहीं सिद्ध कर पाएं कि हत्यारा केशव ही है मैंने मैंने बस मताता है पाता हूक क्मात अब बताये कामत साथ यह जो जो पुस्तख जादूर समय काल इधाल यी आभी के Candre अंधाले है तुर कुझ के प्सक में कौन सी लिपी में है ये पुस्ता जी वो प्रामी लिपी में ब्रामी लिपी में है या रोला अब मेरा मुवक्तिल किशव बेचारा हिंधी भाषा भी बड़ी कठिनाई से पड़लिक पाता है ये प्रमी भाषा पढ़ना इसकी खमता में है क्या लगता है आपको ये शायद नहीं पढ़ सकते हैं या नहीं नहीं आता है इनके गर्मठाले से जो पुस्तक चुराई गई थी समय काल की धाल जो ब्रह्मलीपी में लिखी गई है यह उनर उसकी एक कॉपी इंटरनेट पर भी अपलोड की गई मैंने उस से विस्तार से पढ़ा और उसमें अक हामी पई। Your Honor उस उस तक में समय पर किस तरह से काबू किया जाता है ये नहीं लिखार है यह जानकारी भी मुझे प्राफ्टुई के समय पर काबू करने के लिए गेंडे के सिंग से बने हस्यार से हस्याये कपनी पकाने। ओर्डयरर और्डयर साइलंस कोड़िस है अगर केशभ ने वू पुस्तक पड़ी भी ओते हैं और अगर ठ्छान पूर्वक इनकी दीव ही लेक्चर सुनी भी हो तो भी केशभ को ये बात पता नहीं होती कि पुस्तक में ये बात लिखी ही नहीं दे है पुस्तक में नहीं है ये बाद, लेकिन आपको पता था आप, आपको ये सब कैसे पता था ये रॉनर कामत साहब का लिखा हुआ हर लेख मेंने पड़ा इन्होंने ये भी लिखा है कि कोई भी काला जादू पे पुस्तक पूरी नहीं होती उसमें पूरी जानकारी नहीं होती तो कारण ये है कि कोई इसका दुरुपयोग दा करें एक अलग लेक में इन्होंने ये भी लिखा है कि कड़ी अनुसंधान के बाद इन्होंने इस काला जादू की विधी को पूर्ण रूप से समधा है तो क्या ये कहना ठीक रहेगा कामत रा कि समय पर नियंतरण पाने के लिए गेंडे के सिंग से बना हुआ हथियार का उपयोग करता ये बात केवल और केवल आप जानते हैं ये तो सिर्फ मैं जानता हूँ आप कैसे जानते हैं इसके बारे में क्यों रॉनर जब मुझे संदेव हुआ कामत साब पे तो मैंने इंस्पेक्टर दवे से निवेदन किया कि इनके अतीत की शान भीन करें शान भीन करते समय इंस्पेक्टर दवे ने इनके परसनल कंप्यूटर में भी जाका तो पाया कि जिन छे व्यक्तियों की बली चड़ाई गई अन्व्यक्तियों पर कामत साब ने गहरे रूप से रिसर्च किया अपने परसनल कंप्यूटर पर क्या मैं सही कह रहाहूं या सही कह रहाँ कामत साब आपने खोज क्यों किया उन छे लोगों के अतीत के बारे में, क्या था उनकी जिन्दगी में ऐसाथ? बताईए! क्या बारे किडी? मानना पड़ेगा! कितनी बारी की से तुमने प्रॉफेसर कामत का जूट पगड़ा? लेकिन एक बात मेरी समझ में नहीं है, तुमने जज साब से ये रिक्वेस्ट क्यों की, कि प्रॉफेसर कामत को हाउस अरेस्ट में रखा जाए? अरे यार, हमारे जेल के डॉक्टर भी अच्छे से देखबाल कर लेते हैं! दवे, मैंने अजालत में सिर्फ ये से दिखिया है, कि केशब नहीं हत्या नहीं की, ये नहीं से दिखिया है कि कामत हत्यारा है, एक दवे, छे हत्याएं हुई है, हर गटना स्थाल पर तुझे वो उकाले जादू की सामगरी मिली है, अधुतिया, वो जो गिंदे के सिंग का चाकू, वो भी कोई आम चीज नहीं है, आम बस्तों नहीं है, एक तो दुरलब है, दूसरी बात के बहुत महँगी हो, सोचने वाली बात ये है, कि हत्यारा जो भी है, वो ऐसा चाकू लाया कहां से, अगर हमें ये पता चल जाए, कि तक हौम कीलर तक कौन सकते है, जंभावत, बाबा बंगाली, bikा भाबा बंगाली, एक तक corri कौने है, बाबा बंगाली एक पता घ्रोड के हीरे चोरी है, कहां मिलेंगे बाबा अच्छा तुम्हारे हीरे तुम्हारे ही मुलाजिम ने चुराए ले फम्जो वो हीरे मिल गए हैं मिल गए कहां है हीरे बाबा तुम्हारे हीरे तुम्हारी चेंद में है तलाशी ले लो बाबा इरे मिल गे बाबा, इरे मिल गे बंगाली बाबा की जय। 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 बाबा, यह मेरी तरब से तशलाख लुगा, आपके लिए। बाबा से जो मंगों वो दे देते हैं, बस दिल खोल के दात करो। जय बाबा की। कैसे हैं, बाबा? क्या चाहिए, बच्चा? सर्वफ्रथम तो मैं आपके यह जो धन है, इसे अगनी के समर्पित करना चाहिए। किडी? यह यह क्या कर रहा तो? यह रोड नकली है दवे, बिलकुल उस्तुनार की तर है। तुम्हें कैसे बता? मैंने देखा बाबा, उसे हाथों में 200 रुपे की घड़ी है। बैंककॉक वाली है। 10 लाग रुपे यूही दे दिये आपको उसने। उन हीरो के लिए जो आपने उसे दिये लेकिन उसने परखे ही नहीं। सुनार की संतान भी उसे कोई चीज देती ते उस परख लेता है। तेकि नहीं उसने असा नहीं किया। मतलब आपी का राचा हुआ ये खेल है। आप लोग कौन है। न्यूस पेपर वाले हैं क्या। नहीं। ससुराल वाले। तुझे ले जाने आया है। ये गेंडे के सिंह का हत्यार। ये किसे बेचा था था था। नहीं नहीं साफ। मैं ये दंदा बिल्कुल नहीं करता था। तब यू नहीं मानेगा। इन्हें दान प्रदान करना पढ़ीगा। बोल! या दू और दान! या दाया! दो महीने पहले की बात है। एक कस्पर बारबार ई-मेल कर रहा था। दस-बंदरा ई-मेल बेचे थे। जीत पकड़े बेठा था। उसी को दो महीने पहले बेचा था। टेक्नोलोजिकल बंगाली ये बाबा है। मतब लैपटॉप भी होगा। ये लाउट। आजकल इंटरनेट का दमाना है ना तो सारे ओडर नेट पही होते हैं। वो क्या है ना। पेमेंट भी डारेक्ट हो जाते हैं। कोई लप रहाई भी इसका। पता लगा बाबा के अकाउंट से किसका पैसा आया था। आ ठीक है। पीड़ी एक महीने पहले बाबा के काउंट में 50,000 रुपे ट्रांसफर किये गे थे। और जिस आई-पी अड्रेस से ट्रांसफर हुआ वो प्रोफेसर कामत के घर का है। तवे, अत्यारे के पास अपनी विधी पूरी करने के लिए समय बहुत कम बच्चा है। और बहुत शीगर सात्या भी करेगा। मा डालुगा तुम सब को! अगर मेरे पापा के बार में कुछ भी गातो! अबता सही तो कह रहे हैं! अवे चल, चल! अटू, या हो रहे हैं सब! केड़ी पाथक, ये सब आपकी वज़ा से हो रहा है। सब लोग ये समझते कि वो काला जादू करते हैं और ये ये तल तक जो उनकी रिस्पेक्ट टटे थे आज उनके नाम का मज़ागा रहे सिर्फ आपकी वदा से अबेट जा सब जानते कोड में तेरे बापा से सवाल पूछे गए और वो डर गए और हू ना हू? सीरियल किलर वही है विश्रम आनी चाहिए आप लोगों को बहुत त्यारे हो या ना हो अपने गुरू के बारे में ऐसा बोलना पाप होता है तुमारे पिता जी कहा है? सार अंदर है तुम लोग यहां क्यों खुड़े? जाओ चलो यह खुण बह रहा है तुमारे हातों से सार यह मेरा खुण नहीं पुमा पुमा यह तुमार चुकी है पुमार प्लीज आगे सोलो तुमार पुमारी चाप यह कीटी देख लिए हाउ सदेश्ट करने का नतीजा प्लेवर्ण केश्यव जी के विरुद मैंने जितने बी इल्जाम लगाए वह सब मैं वापस लेता हूँ प्रोस्रीक्यूशन कहता है कि इनका दोश नहीं है इनोंने छे लोगों का कुन नहीं किया है यह सीरियल किलर नहीं है बलकि सीरियल किलर जो है वह कामत था कामत साब को पाठक साब ने और दवे ने रंगे हाथों पकड़ा है कि मतलब अब क्या यह बली चड़ा रहे थे छे लोगों की चड़ा दी साथ तो के अपनी बीवी की बली चड़ा दी नहीं मारा मैंने अपिस सुदा को अरे जैसवाल साब सुनिया ना कमाल हो कर दिया आपने हाँ यह यह रॉनर मैं जैसवाल साब की इस बात से सहमत हूं कि इंस्पेक्टर दवे और मैं रात में बजे कामत साब के घर गए थे हमने वहां इन्हें देखा और हमारे वहां पहुंचने से पहले इनकी पत्नी सुदा जी की हत्या हो चुप लेकिन ये बात सत्य नहीं है मैं इस बात से सहमत नहीं हूं कि हमने कामत साब को रंगे हाथ तो पकड़ा यह यह रॉनर बबाब बंगाली के कथन के अनुसार एक त हत्यार केशव के कक्ष में रखकर केशव को फसाएगा और पुलिस की इन्वेस्टिगेशन को भटका दे लेकिन कामत जी जो दूसरे हत्यार के साथ अपनी बीवी की लाश के पास जो पाए गये उसका क्या फॉरेंसिक्स की रिपोर्ट जो आपकी मेज पर रखी हुई है य सुधाजी की हत्यार गेंडे के सिंग से बने हत्यार से ही की गई एवन इतना ही नहीं है जब कामत साथ की मेडिकल जाज करवाए गई तो इनके लहू में भी बही ड्रग ML44 पाया गया जो केशव के लहू में मिला था जिसका यह अर्थ है और ऑनर के हत्यारे ने सर्वृतम क बह्त प्रिवेश किया तग पस्चात इने पता ही नहीं था कि ये क्या करने हत्यारे ने सुधाजी की हत्या की इने वहा है बटाया और वहां सिफराड वहूट नी, नी, मैं भी यही पूछना चाह रहा हूँ, Your Honor, कि अगर हत्यार रेने हत्या की और कामत जी को फसना चाहता था, तो वो गेंडे के सिंग वाला हत्यार जो था, वो ही उनके हाथ में थमा के चले जाता, नकली वाला हत्यार क्यों? आप अपना हमवर्ग कर रहे होते तो आपको पता होता है कि ये जो हत्यार कामत साब के हातों से प्राप्त हुआ था, Your Honor, ये गेंडे के सिंग का बना ही नहीं, बैल के सिंग का बना हुआ हत्यार है, इसकी रिपोर्ट आपकी मेंस पर है, ने, मैरे सवल ये है कि किलर ने सुधा जी को ही क्यों चुना है, Your Honor, सर्वप्रथम तुम्हें ये बताना चाहता हूँ, अदालत को की हत्यारा जो है, उसने हत्यार की फेर बदल की, क्योंकि उसे एक और हत्या कर ली, उसका काम पूरा नहीं हुआ, और, और, अब जैस्वाल सहाब के प्रश्ण का उत्तर के सुधा जी को ही क्यों चुना है, Your Honor's case में ये स्थापित हो चुका है, ये हत्यारा समय के अनुसार हत्याएं कर ला है, पहर के अनुसार, जितनी हत्याएं हुई हैं, वो सब पहर के अनुसार हुई, सुधा जी की हत्या साथवे पहर में हुई, अर्थाथ, बारा से तीन के भी, रात में बारा से तीन का समय सबसे शांत समय माना जाता है, इसी कारण, हत्यारे को बहुत ही शांत व्यक्ति की आवश्यक्ता थी, यह राणर, सुधा जी अपने शांत सुभाव के लिए जानी जाती थी, इसी कारण, हत्यारे ने सुधा जी को चुछा थी, इस तर पर मैं अदालत को बताना चाहता हूँ, कि हत्यारे का काम पूरा नहीं हुआ है, आठवा पहर, अर्थाथ, तीन से छे बजे का पहर अब भी बाकी है, उसमें हत्यारा, आठवी हत्या करना चाहता है, किन्तु यह राणर, समय बहुत ही कम हैं उसके पाद, पाठक, यह एक घंबीर विशे, कि आप अधालत को बताएंगे, कि उस सीरियल किलर को रोकने के लिए, पुलीस क्या कारवाई कर रही है, यह राणर, इंस्पेक्टर दवे ने उस व्यक्ति पर विशेश दृष्टी रखी हुई, जैसे कि मैंने कहा, यह राणर, अगला और शेश पहर हत्यारे के लिए, तीन से छे बजे का है, इस पहर में, यह राणर, रात, दिन में परिवर्टित होता है, हत्यारे को एक ऐसे व्यक्ति की आवश्चकता है, जिसके जीवन में अभी-अभी बहुत बड़ा परिवर्टन आया है, यह राणर, सुधाजी की मृत्यू और कामत साहब का इस केस में पसना, यह संकेत देता है कि कामत साहब की सुपुत्री गीता के जीवन में बहुत बड़ा परिवर्टन आया है, इसी कारण मुझे लगता है कि हत्यारे का अगला शिकार, कामत साहब की सुपुत्री गीता होगी, अपनी विधी पूरी करने के पुझे पूरा संदय है कि आज सुभे हत्यारे ने गीता को मारने का प्रयास किया होगा और अगर ऐसा है तो बहुत जल्द इंस्पेक्टर दवे असल हत्यारे को लेकर अदालत में आते ही होगे एक मिलिदे जन्यूली एक बात अबज़रवेशन है मेरा जयसे पाटक साब ने कहा दवे यहां पर कोट में नहीं है जीता भी कोट में नहीं लेकिन एक और व्यत्ति कोट में नहीं और वहाई स्थनी जो कामच जी का बेटा ही नहीं उनका स्टूडन भी है ब्लैक मेजिक भी स दीख रहा है जिसका मतलब यह हुआ कि Sunny is the serial killer उसने पहले मदर को मारा और फिर अपनी बेहन कि यूरॉनर जैसवाल साब ने प्रश्णत उचित पूछा पहले हमें भी ये संदेय था कि संभवता सनी ही असल हत्यारा है यूकि अपने अपने पिताजी के रुपयों का उपयोग करके वो यह थियार खरीच सकता था बाबा बंगाली से वो इनके छात्र भी थे और जहां जहां कामत साब अपनी पुस्तक रखते थे सनी को ये पूरा अधिकार था कि इनके कक्ष में जाकर कोई भी पुस्तक ले सके फिर मेरे मन में ख्याल आया कि अधिकार तो कामत साब ने अपने हर छात्र को दिया है कि इनके पुस्तकाले में जाकर कोई भी पुस्तक पढ़ना जा हमाँ से कोई भी पुस्तक लेने का अधिकार इनोंने अपने हर चात्र को दिया है केवल इतना हीन यह अर। सनी जो वाकी चात्रों के साथ लड़ रहे है। सनी की हाथ उमें खून लगाऊ है। • condition ये मेरा खून नी है, उन्हीं बत्तमीजों वैसे किसी का है तभी कुछ-कुछ आभास हुआ ये असल हत्यारा ये असल हत्यारा ये असल हत्यारा जड़ा इनका मुखोटा दो उतारो ऋड़ार मैं पिछले दो दिनों से गीता और सनी पर नज़र अख रहा हुए और आखिर केड़ी के बताए समय के हिसाब से आज सुबहे खिलर ने गीता को मारने की कोशिश किया आज क्यों जलेगा है प्रणगे हाथों पकड़े गए हो, तो क्या स्विकार करना चाहोगे अपना अप्राद? अप्राद? ऐसा अप्राद? शैतान की पूजा करना तुम लोग के लिए अप्राद होगा, लेकिन मेरे लिए तो मेरी श्रद्धा है क्यों, प्रोफेसर कामत, आपने कहा था की रद्धा की बात है, मानो तो भगवान, और मानो तो शैतान, और मेरे शैतान है मुझसे बली मांग ली, तो मैंने दे दी, पस एक चूख हो गई, अगर अज गीता को भी मार दे जाना, तो मेरा शैतान मुझसे खुश हो जाता, नमायकारा, सैतान बन जाता न। तुम जिसे व्यक्तियों की वजए से, तुम जिसे व्यक्तियों की कारण, यह अंद्र इश्वास का रोग जो फेला हुआ है हमारे देश में, वो आज भी मिठाना कटिन हो रहा है। The Defense, Rest Your Honor तमाम गवावों और सबोतों के मदे नजर ये अदालत प्रकाश को साथ लोगों के कतल में दोशी पाते हुए उम्र खैद की सजा सनाती है और केशव और प्रफेसर कामत को निर्दोश पाते हुए इस केश से बाइज़ बरी करती है और साथ ही अदालत पुलीस को बाबा बंगाली जैसे सामाजिक सिद्धान्तों के विरुद काम करने वाले लोगों के खलाफ कड़ी से कड़ी कारवाई करने का हुक्म भी देती है The case is closed ।